हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। तो दोस्तों, NWDA में नई भर्ती निकल गई है, 2023 की नई वैकेंसी है। इसके अंदर क्लर्क की वैकेंसी भी है, JE की वैकेंसी भी है, Steno की वैकेंसी भी है, ड्राफ्ट्समैन की वैकेंसी भी है। ठीक है, तो ये छह सात प्रकार की वैकेंसी निकली है। यदि आप जानना चाहते हैं इन पदों के लिए योग्यता क्या है, टोटल पोस्ट कितनी है, सैलरी कितनी है, कंप्लीट डिटेल हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और यदि आपने अभी तक knowledge TV desi taau YouTube channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फटाफट SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलती रहे। आगे चलते हैं जी। देखिए, CET मेंस की exam डेट आ चुकी है। ठीक है, तो ग्रेजुएशन लेवल का exam है कॉमन वाला, वो आपका 11 जून का है और ट्वेल्थ वाला exam आपका 17 जून का है। यदि आप इसके लिए बैच लेना चाहते हैं तो CET मेंस का बैच स्टार्ट हो गया है KTDT online education app पर। इस बैच के ऊपर अभी ऑफर भी चल रहा है। कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, सत्तर पंद्रह चौबीस चौंतीस इक्यानवे, सत्तर पंद्रह चौबीस चौंतीस इक्यानवे पर। ठीक है, तो वापस आते हैं जी भर्तियों पर। NWDA का मतलब क्या होता है जी? NWDA का मतलब क्या होता है? नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी। ठीक है, national water development agency. Advertisement है चौदह स्लैश दो हजार तेईस। ठीक है, और ऑल इंडिया लेवल की ये वैकेंसी है। सत्रह अप्रैल फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। फॉर्म आपको ऑनलाइन तरीके से ही जमा करवाना है। फीस देखिए आप, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की 890 है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी की पाँच सौ रुपये फीस है। फीस भी आपको ऑनलाइन तरीके से ही जमा करवानी है। ठीक है, उसके बाद में 18 मार्च से, आज 18 मार्च ही है, यानी कि सही समय पर सही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहा हूं, लाइक जरूर करना है। 18 मार्च से आपके फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, 17 अप्रैल तक आप फॉर्म भर पाएंगे। एज लिमिट की यदि बात करी जाए तो यहाँ पर एज लिमिट है 18 से 27 साल, एक पोस्ट को छोड़कर, इस पोस्ट को छोड़कर जो जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर की पोस्ट है उसकी कितनी है जी? 21 से 30 साल है। यहाँ पे मैंने आपको बता छह प्रकार की वैकेंसी है, बाकी सभी की तो कितनी है? 18 से 27 है। एज में जो छूट होती है वो अलग से मिलेगी। जो एक जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर की पोस्ट है उसमें कितनी है जी? 21 से 30 साल एज है। ठीक है, एज की जो काउंटिंग होगी वो लास्ट डेट जो होगी फॉर्म भरने की 17 अप्रैल, उसके हिसाब से देखी जाएगी आप कितने साल के होते हो। यहां पर देखिए जूनियर इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है, 13 पोस्ट है, डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर की JAO की वैकेंसी है, एक डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स में और साथ में 3 साल का वर्किंग एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। उसके बाद में ड्राफ्ट्समैन ग्रेड 3 की वैकेंसी है, कितनी पोस्ट है जी? 6 पोस्ट है। आईटीआई ड्राफ्ट्समैन होना चाहिए, आईटीआई ड्राफ्ट्समैन का कोर्स होना चाहिए सिविल में। ठीक है, और उसके बाद में है अपर डिविजनल क्लर्क, यूडीसी की पोस्ट है, सात post, graduation pass candidate apply कर सकता है इसके लिए। उसके बाद में है स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की वैकेंसी है, नौ पोस्ट है, बारहवीं पास प्लस में Steno का कोर्स आपने कर रखा हो, Steno जानते हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी की चार पोस्ट है जी, बारहवीं पास होना चाहिए, साथ में टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए आपके पास, तो आप ये पोस्ट आपकी निकली है। NWDA national water development agency, ठीक है, यदि आपके पास योग्यता है तो अप्लाई कर सकते हैं। रिटन exam होगा, स्किल टेस्ट होगा, कुछ पोस्ट में होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, फिर मेडिकल exam होगा। तो ये स्टेप आपके रहने वाले हैं और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके अंदर आपका इंटरव्यू नहीं है, आजकल तो इंटरव्यू खत्म ही कर दिया बहुत सारी पोस्टों में, ठीक है। तो ये अपडेट थी आप सभी के लिए। National water development agency NWDA all India level की वैकेंसी है, छह प्रकार की पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन कर लीजिएगा सत्रह अप्रैल से पहले पहले। ये थी डिटेल इस भर्ती की। इस भर्ती से जुड़ी कोई और इन्फॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और कई बार ऐसा होता है दोस्तों वीडियो नहीं बन पाती है तो मैं व्हाट्सअप स्टेटस पर उन चीज़ों को लगा देता हूँ, छोटी छोटी चीज़ें होती है ना, व्हाट्सअप स्टेटस लगाता रहता हूँ। तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं अपना नाम, एड्रेस और क्वालिफिकेशन, ठीक है, ये चीज़ आप भेज सकते हैं। धन्यवाद।